हे गाइस, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ अपना dishwasher का वीडियो। तो welcome back to my channel Indian vlogger Sonakshi. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो ये है मेरा dishwasher जो कि IFB का है और इसका जो ब्रांड है VX है, VX1 है। मैं आपको बंद करके दिखाती हूँ एक बार कि कौन सा ब्रांड है और कैसा लगता है ये।
तो फ्रेंड्स dishwasher में ये इस तरीके का कुछ पैनल दिया हुआ है और इसको मैंने स्टैंड के ऊपर रखा हुआ है बाहर ही बालकनी में, क्योंकि अंदर हमारे किचन में जगह नहीं थी।
नेपच्यून का IFB VX1 है।
और इसमें मैंने जो है बर्तन पहले से ही लगाए हुए हैं और ये बर्तन सच में गंदे हैं, पर मेरी आदत है कि बर्तनों में एक बार पानी मार के फिर ही जो है मैं मेड वगैरह को भी देती थी। तो वैसे ही मैं dishwasher में भी लगाती हूँ। आप चाहो तो गंदे बर्तन भी रख सकते हो, लेकिन फिर आपको फ़िल्टर जो है इसका फ्रीक्वेंटली साफ़ करना पड़ेगा। और वैसे मुझे आदत है साफ़ करने की, तो मैं वैसे ही साफ़ करके रखती हूँ उसमें। तो इसमें जो है ना सॉल्ट डालने के लिए जगह है, तो आपको वन के मतलब कि वन के जी सॉल्ट एक बार में इसमें डल जाता है। वन मंथ में बस एक ही बार आपको डालने की ज़रूरत है और जब भी इसमें कम होगा तो इंडिकेटर आपके पास में ऊपर पैनल पे शो हो जाएगा जब भी आपको सॉल्ट रिफिल करने की ज़रूरत होगी। तो फ़िल्टर जो है आज मैंने साफ़ किया तो मैं आपको दिखा रही हूँ वही। तो ये मैंने साफ़ किया था, तो ये इसको यहाँ पे लगा देना है फ़िल्टर को। और उसके बाद में इसकी जो बड़ी वाली रैक है वो इस तरीके से अंदर हो जाएगी, ये अलग से बाहर भी निकल जाती है। और ऊपर वाली रैक जो है एडजस्ट हो जाती है ऊपर की तरफ भी नीचे की तरफ भी, अगर नीचे बड़े बर्तन है तो। यहाँ पर देखो ये इस तरीके से जो है स्प्रेयर लगाए हुए हैं, तो ये बिल्कुल भी टच नहीं करने चाहिए। अगर आपके बर्तन आप धुलने के लिए डाल रहे हो तो टच नहीं करने चाहिए। इस तरीके से आपको बर्तनों की एडजस्टमेंट करनी है। और अगर आप मेरा वीडियो एडजस्टमेंट के ऊपर भी देखना चाहते हो कि बर्तनों को किस तरीके से इसमें एडजस्ट करें, तो वो भी मैं आपके साथ में नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूँगी। तो अभी एक प्लेट ना इसके अंदर अड़ रही थी, तो फिर उसके बाद में वहाँ पर ना एक बॉटल डालने की जगह है, मतलब बॉटल अगर आप साफ़ करना चाहते हो तो वो जगह है। तो वहाँ पर बड़ी प्लेट जो है नहीं लगती है, तो वहाँ पर मैंने छोटी प्लेट लगा दी और आगे बड़ी प्लेट करके इसको मैंने फिर से अंदर कर दिया है। और अब जो है वो बिल्कुल भी टच नहीं कर रहा है। तो अब जो है मैं इसको चला सकती हूँ अपने dishwasher को। और आज ना मैंने जो है अपनी ओरिजिनल आवाज़ यहाँ पर नहीं डाली है, मुझे बनाने के बाद में वीडियो पता चला कि पीछे से ना चल रहा था कोई म्यूज़िक। और यहाँ पर जो है ये रिंसेड का है और ये भी आपको जो है वन मंथ में एक ही बार डालना होता है या फिफ्टीन डेज़ में आपके पास में वहाँ पर जो है आ जाता है ऊपर अलार्म मतलब मिल जाता है आपको। और यहाँ पर डिटर्जेंट का था साथ में, उसके बाद में मैं इसको ऐसे बंद कर दूँगी। यहाँ पर ऑन ऑफ का स्विच है, प्रोग्राम आप जो है सेट कर सकते हो। डिले अगर आपको एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे बाद चलाना है, उसके बाद में आपको जो प्रोग्राम सेट करके स्टार्ट कर देना है। अगर आप एक्स्ट्रा भी कुछ करना चाहते हो कि टैबलेट है आपकी, तो फर्स्ट वाला टैबलेट है, सेकंड वाला ऊपर रैक के लिए, थर्ड वाला नीचे वाली रैक के लिए, फोर्थ अगर आपको ज़्यादा ही हाइजीन मेंटेन करना है तो आप फोर्थ वाला ऑप्शन भी साथ में दबा सकते हो। फिफ्थ एक बार आपको वाटर का एक्स्ट्रा जो है साइकिल चलाना है, या फिर सिक्स्थ आपको रिंसेड का एक्स्ट्रा जो है साइकिल चलाना है। उसके बाद में हम अगर ऊपर वाले स्टार्ट और जो नीचे वाला बटन है उसको तीन सेकंड तक दबाएंगे तो ये लॉक हो जाएगा। तो एक्स्ट्रा चाइल्ड की जो मतलब उससे भी प्राइवेसी दी गई है। और यहाँ पर डिटर्जेंट मैंने डाल दिया है एक कप, तो एक बार बर्तन धुलते हो आप तो एक कप आपको रोज़ का लगेगा इसमें। तो यहाँ पर अब मैं ऑन कर दूँगी और मैं जो प्रोग्राम सेट करूँगी सिक्सटी टू सेवेंटी डिग्री सेल्सियस का करूँगी, क्योंकि मेरा जो है डेली का प्रोग्राम है ये, जिसमें मेरे बर्तन जो हैं हर तरह के बर्तन हैं जो मुझे साफ़ करने हैं, लाइक कुकर, चाय के बर्तन वगैरह। तो ये तीन घंटे तक का शो करेगा, लेकिन मैं एक्स्ट्रा वाटर वाला भी यूज़ कर लेती हूँ कि कोई भी जो है डिटर्जेंट के वो ना रहें, कण ना रहे मेरे उसमें। और अब मेरे बर्तन जो हैं धुल के तैयार हैं। तो फ्रेंड्स ये सिर्फ शो करता है कि ये तीन घंटे लेगा, लेकिन इसके अंदर एक जो है ऑटोमेटिक सेंसर लगा हुआ है जिससे कि पता चल जाता है इसको कि बर्तन अगर साफ़ निकल रहे हैं तो ये टाइम कम भी हो जाता है, और अगर बर्तन गंदे होंगे तो ज़्यादा टाइम भी हो जाता है। तो इसमें ना मैं आपको दिखा रही थी कि क्लीनिंग किस तरीके से होती है कि अगर आप बर्तन उल्टे करके नहीं रखोगे ना तो पानी भर जाएगा, इसीलिए मैंने कुकर का ढक्कन जो है सीधा करके रखा था तो उसमें पानी भर गया था, वही मैं आपको शो कर रही थी। और बर्तन देखो कितने अच्छे से चकाचक निकले हैं। और हार्ड वाटर की वजह से हो सकता है कि एक दो बर्तनों पे थोड़े बहुत दाग रह गए हों, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हार्ड वाटर है तो इसी वजह से ना अगर मैं हाथ से भी बर्तन धोती थी ना बहुत ज़्यादा उस पर दाग धब्बे रह जाते थे, लेकिन डिश वॉशर से जो है ये कम निकलते हैं, किसी एक आधे बर्तन पे ही ऐसा होता है। और छलनी देखो यहाँ पर कितने अच्छे से साफ़ हो जाती हैं ऐसी जगहों पर जहाँ पर हम हाथों से तो अच्छे से सफाई कर ही नहीं सकते और मेड तो हमारी कभी इतने अच्छे से सफाई नहीं करेगी, तो वो भी बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो जाते हैं। इसमें ग्लास के बर्तन बहुत अच्छे से साफ़ होते हैं, सिलिकॉन के बर्तन अच्छे से साफ़ होते हैं। और ये देखो प्लेट्स कितनी ज़्यादा अच्छे से साफ़ हुई हैं। और यहाँ पर मैंने जो है ना एक नॉन स्टिक का तवा भी इसके अंदर रखा था आपको दिखाने के लिए, लेकिन नॉन स्टिक का जो चीज़ें हैं वो आपको नहीं रखनी है, उसकी कोटिंग पूरी ख़राब हो जाएगी। देखो इस तरीके से पहले से ही मेरी तो ख़राब ही थी इसकी। और ये देखो यहाँ पर ग्लास के बर्तन मैं आपको दिखा रही हूँ, सॉस पैन वगैरह बहुत ही अच्छे से साफ़ होते हैं। बहुत ही अच्छा रहा मेरे लिए डिश वॉशर का ये जो डिसीज़न था। और बहुत ही अच्छे से स्टील के बर्तन तो इसमें दी बेस्ट धुलते हैं, इससे ज़्यादा अच्छे बर्तन कोई धुल ही नहीं सकता स्टील के बर्तनों को। और मुझे ये अच्छा लगा डिश वॉशर और इसकी जो वर्किंग है वो भी बहुत ज़्यादा बेस्ट लगी। और अगर आप मेरे मतलब मुझसे कुछ और क्वेश्चंस पूछना चाहते हो तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके क्वेश्चंस के जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगी। और वीडियो अच्छा लगेगा ना तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और देखो बहुत सारे बर्तन मैंने इसके अंदर धुल लिए थे। और जैसे कि मैंने आपको बताया मैंने कटलरी बॉक्स यूज़ नहीं किया था, तो मैंने जो है स्पून्स वगैरह और स्पैचुलास वगैरह ऊपर ही रख दिए थे। और ये मेरी जो है ना थोड़ी सी कटोरियाँ जब मैं हाथ से धोती थी बहुत गंदी थी और फिर भी ये बहुत ज़्यादा साफ़ हो गई हैं।
ये इतने सारे बर्तन हैं जो मैंने अभी डिश वॉशर में से निकाले हैं टोकरा भर के। तो ये तो बिल्कुल कहना गलत है कि डिश वॉशर में बहुत थोड़े से बर्तन आते हैं, बहुत सारे बर्तन आ जाते हैं। और ये थोड़ा सा ना हार्ड वाटर वगैरह जो है उसका निशान है, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हार्ड वाटर है, इसीलिए सॉल्ट भी ज़्यादा लगता है। बहुत कोशिश करता है डिश वॉशर ये जो हार्ड वाटर के स्टेन्स है ये निकाल दे। ये देखो ये सिर्फ पानी से धोए हुए बर्तन हैं, इन पे भी इस तरीके से हार्ड वाटर के स्टेन्स रह जाते हैं, जैसे कि आप इस पे देख रहे हो। देखो ऐसे रह जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा हार्ड वाटर है, लेकिन फिर भी dishwasher बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। तो इतने बर्तन आप धो सकते हो। I hope आपको मेरा आज का वीडियो थोड़ा सा भी अगर हेल्पफुल हेल्पफुल लगा होगा ना, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बने हुए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप dishwasher के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हो तो कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो और मैं कोशिश करूँगी नेक्स्ट वीडियो में मैं जो है इससे रिलेटेड आपकी क्वेरी को सॉल्व कर सकूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।